देखिए समेशन सीरीज पे बेस्ड एक क्वेश्चन है। क्या क्वेश्चन है? Limit s sorry if S n equal to one upon one plus root n two plus two n up to n plus n square. Summation series पे जब भी कभी क्वेश्चन आता है और ये वेरिएबल चेंज हो रहे होते हैं वन टू थ्री ऐसे एन तक, और यहाँ एन है, फिर टू एन है, फिर थ्री एन होगा, फिर एन इंटू एन होगा, तो वह एन स्क्वायर हो गया। तो इस तरह के क्वेश्चंस की टेक्निक के लिए आप याद रखिए, इस तरह का एक फॉर्मूला आपको यूज करना है, limit n tends to infinity r equal to one to n one by n one by n f r by n की फॉर्म हो, वन बाय एन के बाद अगर एफ आर बाय एन की फॉर्म हो तो इसको directly zero to one r by n जो है वो एक्स से रिप्लेस हो जाता है। तो अगर इस फॉर्मेट में आप बना लेंगे तो क्वेश्चन इजीली सॉल्व हो जाएगा। अब इसको कैसे बनाएंगे इस फॉर्मेट में, देखिए पहले तो क्वेश्चन को देखें हम। तो क्वेश्चन कुछ ऐसा दिया है, देखिए one upon one plus root n, फिर one upon two plus two n, फिर अगला होगा one upon three plus root three n. तो इसलिए एन में जब जाएंगे तो one upon n plus n into n जो कि एन स्क्वायर हो जाएगा। इसका आखिरी टर्म ही सब कुछ डिसाइड करता है। तो अगर मैं इसको समेशन टर्म में लिखूं तो r equal to one to n one upon one plus two r plus root r n लिख सकता हूं। और हमको पूछा है limit n tends to infinity के लिए, यानी ये क्वेश्चन ऐसा, ये तो एस को एस एन को लिखा, अब इसी को लिमिट के लिए पूछा है। तो अगर लिमिट के साथ आपसे पूछा जाए तो एक सबसे इंपॉर्टेंट बात कि वन बाय एन नहीं है, कैसे बनाए? तो तरीका यह है कि आप सबसे पहले एक एन का डिवाइड कर दें। अब डिवाइड किया है तो मल्टीप्लाई भी करना पड़ेगा, तो आर बाय एन प्लस, क्योंकि अंडर रूट के अंदर लेके जाओगे तो ये फिर से आर बाय एन हो जाएगा। देखिए राइट, क्योंकि आपने क्या किया बेटा, एक तरह से ऐसा सोचो कि एन का मल्टीप्लाई कर दिया, एन का डिवाइड कर दिया और इस एन को अपॉन में लिख दिया, बस इतना ही किया आपने। अब ये वन बाय एन के बाद जो आर बाय एन होता है वो डायरेक्टली कन्वर्ट हो जाता है। इसका मतलब आप यहां पे लिख सकते हैं zero to one d x upon x plus root x, या ऐसा भी लिख सकते हैं zero to one d x upon root x बाहर ले लो तो वन प्लस रूट एक्स। अब अगर आप रूट एक्स को टी मान लेंगे तो one upon two root x d x equal to d t, यानी आप इसमें ऐसा लिख सकते हैं, एक तो टू उधर चला जाएगा और zero to one d t upon one plus t and this is two times of log one plus t zero to one. तो जब वन रखेंगे तो मिलेगा टू log टू और जीरो रखेंगे तो जीरो, तो आंसर हो जाएगा log फोर। तो समेशन सीरीज का जब भी क्वेश्चन आए तो बस इतना सा ध्यान रखिए कि अगर इस तरह का फॉर्म हो Summation r equal to one to n one by n f r by n, तो डायरेक्टली कन्वर्ट होके zero to one r by n जो वो एक्स में कन्वर्ट होता है। तो जब भी समेशन सीरीज का क्वेश्चन हो तो ये ध्यान रख के कर सकते हैं आप।